नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल पे जिसका नाम है smart texture. तो दोस्तों आज मैं एक बार फिर से ब्रांड न्यू Texture लेके आपके सामने आ गया हूं दोस्तों। दोस्तों ये एकदम ब्रांड न्यू Texture है दोस्तों। ये Texture बनाने में मुझे तीन दिन का समय लगा था। तो दोस्तों थोड़ी सी वीडियो लंबी होने वाली है, करीबन बीस मिनट की वीडियो होने वाली है दोस्तों। लेकिन ये बीस मिनट में आपको ये Texture कैसे बनाई जाती है पूरा प्रोसेस बताऊंगा। देखो देखो दोस्तों कितनी शानदार और मनमोहक ये bricks वाली Texture लग रही है। और ये Texture थोड़ी सी महंगी पड़ने वाली है, लेकिन ये बहुत ही खतरनाक Texture होने वाली है दोस्तों। देखिए दोस्तों, ये Texture आप आउटसाइड में भी कर सकते हैं, इनसाइड में भी कर सकते हैं, या फिर अपनी बालकनी में भी कर सकते हैं। आप ये कहीं भी, भी कर सकते हैं, ड्राइंग रूम में, लिविंग रूम में, हॉल में, आप ये कहीं भी Texture बनाओगे तो चार चांद लग जाएगा दोस्तों। बहुत ही शानदार आज की Texture होने वाली है दोस्तों। ये मेटालिक Texture है दोस्तों। तो दोस्तों ये Texture बनाने के लिए हमने आड़े में चार इंची की मार्किंग पे इस तरह से आधे इंची की हमने ये टेप लगा दी है दोस्तों। आड़े में चार चार इंच की दूरी पे हमको ये आधे इंची की मास्किंग टेप लगानी है दोस्तों। मास्किंग टेप वो होती है जो कागज़ वाली टेप होती है ना, आप कोई भी हार्डवेयर की दुकान पे जाके एक मास्किंग टेप बोलोगे कागज़ वाली तो आपको वहीं से मिल जाएगी दोस्तों। देखो दोस्तों जिस तरह से मैं लगा रहा हूँ आड़े में चार इंची की दूरी पे इस तरह से आपको भी ये मास्किंग टेप आड़े में लगा देनी है दोस्तों। देखो दोस्तों इस तरह से। और ये मास्किंग टेप लगाने से पहले प्राइमर पुट्टी प्राइमर आपको कर लेना है दोस्तों। इसके बाद आपको इस तरह से चार इंची की दूरी पे मास्किंग टेप लगा के आगे बढ़ जाना है दोस्तों। जैसे मैं लगा रहा हूँ, वीडियो में दिखा रहा हूँ, पूरे पूरा प्रोसेस दिखाऊंगा दोस्तों। देखो दोस्तों थोड़ी भी वीडियो को स्किप मत करना, पूरी देखना। और खड़े में नौ इंची की दूरी पे मैंने ये मास्किंग टेप लगाई है दोस्तों। खड़े में नौ इंची की दूरी पे इस तरह से खड़े में आधे इंची की मास्किंग टेप लगाई है दोस्तों। फिर हमने एक छोड़ना है और एक काटना है, एक छोड़ना है और एक काटना है। जैसे मिस्त्री ईंटे का बांधकाम करना है उसी प्रकार आपको ये रखना है दोस्तों। एक छोड़ना है एक काटना है, तो बिल्कुल bricks की डिज़ाइन, bricks की Texture के माफिक ये लगेगी दोस्तों। देखिए पतरे से भी काट सकते हैं, चाकू से भी काट सकते हैं। इस तरह से आपको एक छोड़ना है और एक काटना है। एक को काटा तो एक को छोड़ देना है और खड़े वाले ही टेप को काटना है, उतना याद रखना दोस्तों। ये मैंने कैंची का निशान इसलिए दिया है ताकि आपको समझ में आए कि यहाँ से काटना है। देखो दोस्तों एक छोड़ना है, एक काटना है, एक छोड़ना है और एक काटना है, तो आपको bricks वाली Texture आपको बनते हुए नज़र आएगी दोस्तों।
देखिए बिल्कुल इसी तरह से। तो दोस्तों हर बार मैं एक नए न्यू ब्रांड Texture आपके सामने लेके आता रहता हूं दोस्तों। देखिए इसी प्रकार। और मैंने ये वॉल पुट्टी, बिल्ला की वॉल पुट्टी मैंने पानी में बना ली है। पानी में बनाने के बाद मैंने ये गुरु माला से दीवार पे अप्लाई कर दिया है ताकि टैप थोड़ा से छुप जाए। और हम लोग जैसे पुट्टी खींचते खींचते हैं ना, उससे से थोड़ा सा हल्का सा मोटी रखनी है। देखिए जैसे मैं ये अपना ये गुरु माला से मेरा दोस्त विजय है, वो जो ये पुट्टी को खींच रहा है, बिल्कुल वीडियो में दिखाया है, बिल्कुल आपको भी इसी प्रकार खींचना है। चाहे तो सादा वाली आप पट्टी आती है उससे भी खींच सकते हैं, गुरु माला से भी खींच सकते हैं। कुछ नए पेंटर को गुरु माला से खींचने में थोड़ा दिक्कत का सामना होता है, लेकिन दोस्तों आप, आप पतरे से भी खींच सकते हो। बहुत सारे वीडियो मैंने हाथ से खींचते हुए भी बताया है। और ये रोलर है, जो कमर वाला रोलर बोलते हैं ना, वो वही रोलर है, लेकिन ये छोटा है। ये ऑयल पेन वगैरह मारते हैं ना, वही ये, ये रोलर है। उसको मैंने हर एक पट्टी मारा है, एक पट्टी छोड़ा है, एक पट्टी मारा, क्रॉस में इस तरह से रखा है। देखिए दोस्तों क्रॉस में इस तरह से मैंने खींचा है, फिर थोड़ा सा जगह छोड़ के फिर आगे मैंने वापस इसको मारा है। और ये कपड़े धोने वाला ब्रश है, जो हम लोग कपड़े की धुलाई करते हैं ना, वही ये ब्रश है। जिस जिस का पे जहाँ पे रोल ने हमको रोलर से घुमाया था उसके ऊपर थोड़ा हल्का हल्का पंच कर दिया है ताकि डिज़ाइन कुछ और तरीके से दिखे। देखिए जि, जि, जहाँ से ब्रश लगाया है और रोलर लगा, दोनों में फ़र्क दिखता है ना, बिल्कुल इसी तरह से आपको करना है। रोलर घुमाने के बाद जहाँ जहाँ रोलर घुमा है उसी के ऊपर ये ब्रश से आपको हल्के हल्के पंच करके आगे बढ़ जाना है दोस्तों। देखिए जैसे मैं रोलर को दिखा रहा हूँ ना, थोड़ा सा मारना है, थोड़ा सा गैप छोड़ना है, फिर थोड़ा मारना है, फिर थोड़ा गैप छोड़ना है। और जहाँ पे आपने रोलर घुमाया है उसके ऊपर ये कपड़े धोने वाला ब्रश से इस तरह से आपको पंच कर देना है दोस्तों। मैं ये वीडियो में पूरे पूरे के पूरे एकदम साधारण भाषा में समझाते हुए आगे बढ़ूंगा दोस्तों। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाएगी लेकिन दोस्तों ये वीडियो आप पूरी देखना, क्योंकि मैंने ये Texture बनाने में तीन दिन लगाया है, तो आपका तो केवल बीस मिनट का ही समय लगेगा, लेकिन आपने अगर बीस मिनट दे दिए तो ये Texture बनाना आप सीख जाओगे दोस्तों। और ये मैंने लकड़ी को जोड़ने वाली कील ली है, उसको उल्टा पकड़ा है, जो सर के तरफ पकड़ा है, फिर उसको मैंने इस तरह से दीवार में जैसे पेंसिल से लिखते हैं इसी प्रकार मैंने लाइन बना ली है दोस्तों। देखिए दोस्तों इस तरह से साफ चलता वैसे मैंने घुमाया है। फिर जहाँ पे कोना आता है ना वहाँ थोड़ा सा राउंड में इस तरह से काटा है। देखिए इस तरह से मैंने इस तरह से साफ चलता वैसे घुमाया है। देखिए देखो बिल्कुल इसी प्रकार आपको भी मैंने इस प्रकार की Texture पहले भी बनाई है, लेकिन दोस्तों ये वही Texture को मैंने ये bricks में बदल दिया है। और ये Texture एकदम न्यू ब्रांड न्यू Texture है दोस्तों। तो दोस्तों ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, ये मैंने कील को इस तरह से पकड़ के, इस तरह से पेंसिल जैसे पकड़ते इसे पकड़ के मैंने इस तरह से खींचा है। फिर ऊपर से लेके वापस मैंने यहाँ पे टच किया है और जहाँ पे कोना आता है ना, वहाँ हल्का सा राउंड मैंने कर दिया है। देखिए दोस्तों, इस वीडियो में आप देख सकते हैं, इस प्रकार आप भी बना सकते हैं। देखिए जैसे सांप चलता वैसे मैंने इस तरह लहराते हुए ये कील से मैंने इस तरह से निशान बना दिया है। फिर देखिए जहाँ पे कोना मिलता है वहाँ हल्का सा राउंड मैंने कर दिया है ताकि Texture दिखने में एकदम शानदार लगे। देखिए दोस्तों इस तरह किया, फिर यहाँ कोने पे मैंने हल्का सा राउंड कर दिया। देखिए इस तरह से जैसे सांप चलता है वैसे मैंने घुमाते हुए आगे बढ़ गया दोस्तों। तो दोस्तों ये वीडियो को पूरी देखना, आप थोड़ी सी भी स्किप मत करना दोस्तों, क्योंकि मैं इस वीडियो में ये Texture कैसे बनाते हैं पूरे के पूरी प्रोसेस बताऊंगा। अगर मैं चाहता तो दूसरे पेंटर की तरह मैं भी ये वीडियो को हल्का सा छोटा रखता, फिर म्यूज़िक डाल के छोड़ देता। लेकिन बहुत बार ऐसा होता है कि जो हमारे नए पेंटर भाई लोग हैं ये छोटी वीडियो से सीख नहीं पाते, और मेरा यही, यही मकसद रहता है कि मैं हर एक पेंटर को पूरी अच्छी तरह से सिखाऊं, और जब तक मैं अच्छी तरह से सिखाऊं और अच्छी तरह से समझा नहीं पाऊँ तो मेरे को ये वीडियो बनाने का मज़ा भी नहीं आता है दोस्तों। और मैं वीडियो बनाने का मेरा मकसद ही यही है कि जो मैंने इतना समय बर्बाद करके बा-, दर दर की ठोकर खा के जो कुछ मैं सीखा हूँ वो आपको पूरी अच्छी तरह से समझाऊँ, अच्छी तरह से आपको सिखाऊँ, क्योंकि हमारे ग-, जो नए पेंटर भाई लोग हैं उसको एक रोजी रोटी का जरिया बन सकूँ, बस यही है मेरा मकसद। इसके बाद है ना दोस्तों, आपकी पुट्टी सूखने से पहले आपकी पुट्टी थोड़ी सी ठोस हो जाए तो सेट हो जाए, उसके बाद आपको ये मास्किंग टेप निकाल देनी है दोस्तों। देखिए दोस्तों, जैसे मैं वीडियो में दिखा रहा हूँ इसी प्रकार आपको मास्किंग टेप निकालना है। जैसे ही आप मास्किंग टेप निकालोगे तो बहुत ही शानदार और मनमोहक Texture आपको बनती हुई दिखेगी दोस्तों। ये ब्रिक्स वाली Texture आपको बनती हुई दिखेगी दोस्तों। देखिए दोस्तों, जैसे मैं वीडियो में दिखा रहा हूँ बिल्कुल इसी प्रकार आपको निकाल देना है दोस्तों। तो दोस्तों ये मेरा वीडियो बनाने का यही मकसद था कि दूर दराजों में यूपी बिहार से वगैरह दूर दूर से पेंटर भाई लोग ये अपने रोजी रोटी को तलाशते हुए आते हैं दोस्तों। तो आप लोगों का रो-, रोजी रोटी का जरिया बन जाऊं, बस यही मेरा मकसद है दोस्तों। तो दोस्तों ये सूख जाने के बाद आपको 60 नंबर का पट्टे वाला पेपर से इस तरह से आपको हल्के हल्के हाथों से घिसना है, बहुत दबा के नहीं घिसना है, वरना आपकी डिज़ाइन ही मिट जाएगी, आपकी Texture ही मिट जाएगी। तो दोस्तों आपके पास ये फार्मूला अगर नहीं है तो हाथ में ही आपको पेपर को फोल्ड करके हल्के हल्के हाथों से घिस देना है दोस्तों। जैसे मैं वीडियो में दिखा रहा हूँ बिल्कुल इसी प्रकार आपको सीधे सीधे हल्के हल्के हाथों से घिसना है दोस्तों। और फिर आपको सूखा बरस लेना है, फिर आपको पाउडर को इस तरह से झाड़ देना है, बिल्कुल अच्छी तरह से आपको सफाई कर देनी है दोस्तों।
इसके बाद दोस्तों मैंने है ना एशियन कंपनी का रॉयल बेस कोट प्राइमर लिया है। ये रॉयल बेस कोट प्राइमर बहुत ही बढ़िया आता है, वो कलर सोखता नहीं, कलर कभी भी चूसता नहीं है, बहुत ही अच्छी तरह से लग जाता है और सस्ता भी आता है और जितना भी आप पटला मारो फिर भी वो अपना काम कर जाता है। अगर आप अगर चाहो तो वाटर प्राइमर भी इस्तेमाल कर सकते हो, ऑयल प्राइमर भी आप इस्तेमाल कर सकते हो, आप अपना मनपसंद कोई भी ले सकते हो, लेकिन मैं एशियन कंपनी का रॉयल बेस कोट प्राइमर ही इस्तेमाल करता हूँ। देखिए दोस्तों, फिर मैंने ये ये है वाटर बेस कलर, ये है वाटर बेस कलर। आप चाहो तो एशियन कंपनी का रॉयल बेस कोट कलर भी ले सकते हैं, रॉयल लग्जरी इमर्सल आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आप चाहो तो बर्जर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, नेरोलैक का भी, कोई भी आप वाटर बेस कलर इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों, आपको है ना एक लीटर कलर के अंदर आप 200 ml तक आप पानी मिला सकते हैं। मैंने ये पानी मिलाकर ये मैंने कलर बना लिया है। फिर मैंने ये ब्रश से भी अप्लाई कर रहा करके दिखाता हूँ आपको, फिर रोलर से भी अप्लाई करके दिखाता हूँ। आप जैसे भी चाहे आपको आप इस तरह से आप लगा सकते हो दोस्तों। आज जो ये डिज़ाइन जो बन रही है आप इसको आउटसाइड में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इनसाइड में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बालकनी के अंदर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, हॉल के अंदर, लिविंग रूम के अंदर, आप कहीं भी आप ये Texture आप बना सकते हो दोस्तों। देखिए दोस्तों, ये इस तरह से आपको ये ब्लैक वाला जो कलर मैंने लिया है इसको आप है ना दो हाथ आप अप्लाई करना है। दो हाथ अप्लाई करने के बाद इसकी चमक हर बहुत ही ज़बरदस्त आने वाली है दोस्तों। देखिए इस तरह से हमने ये दूसरा कोट लगाना शुरू कर दिया है। पहला कोट लगाने के बाद हमने इस सात घंटा सूखने के लिए छोड़ दिया था। फिर ये दूसरा कोट हम हम लोग अप्लाई कर रहे हैं। देखिए दोस्तों, इसकी चमक बहुत ही शानदार आने वाली है दोस्तों। इस तरह से हमने ये कलर को अप्लाई किया है। आप भी इस प्रकार आप भी अप्लाई कर सकते हैं, चाहे तो रोलर से भी मार सकते हैं, ब्रश से भी मार सकते हैं। फिर हमने एशियन कंपनी का white metallic royal play colour ले लिया है। इसको हमने इस तरह से ब्रश से हल्के हल्के हाथों से पंच पे लगाया है। ये वही पंच है जो गड्ढे में, कुर्सी में, सोफे में वगैरह इस्तेमाल होता है ना, ये वही वाला पंच है। आप चाहो तो ढक्कन के ऊपर निकाल के भी आप डिप करके भी ले सकते हैं। देखिए हल्के हल्के हाथों से आपको इस तरह से क्रॉस में खींचते हुए जाना है। बहुत ही नई पैटर्न आपके सामने बन के तैयार नज़र आने वाली है दोस्तों।
तो हमने इस तरह से पंच पे फिर ढक्कन में थोड़ा सा कलर हमने निकाला है, फिर इस तरह से हल्के हल्के हाथों से इस तरह से अप्लाई किया है। चाहो तो आप ब्रश से भी पंच पे लगा कर अप्लाई कर सकते हैं। चाह और फिर हमने ये एशियन कंपनी का गोल्ड कलर मैंने ले लिया है, ये भी royale play ही है, ये भी मेटालिक में ही है। देखिए दोस्तों, इस तरह से आपको इस इसके बाजू में हल्के हल्के हाथों से इस क्रॉस में इस तरह से पंच से रगड़ते हुए आपको खींचते हुए आगे बढ़ जाना है दोस्तों। आज की Texture है ना, बहुत ही शानदार एक नई पैटर्न आपके सामने नज़र आने वाली है, बहुत ही शानदार होने वाली है दोस्तों। ये Texture को मेरे को बनाते हुए मेरे को मेरे को तीन दिन निकल गया। आप इसको दो दिन में भी बना सकते हैं। फिर हमने ये कॉपर royale play colour ले लिया है, ये भी मेटालिक में ही है। आप चाहो तो बर्जर में भी इस्तेमाल कर सकते, बर्जर का भी इस्तेमाल कर सकते, नेरोलेक में भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने एशियन कंपनी का ही लिया है। तो देखिए ये कॉपर कलर भी मैंने पंच में इस तरह से लिया है, फिर हल्के हल्के हाथों से खींचा है। मैंने तीन कलर तीन पंच लिया है, चाहो तो आप बारी बारी एक एक भी मार सकते हैं। मैंने तीन कलर लिया है, चाहो तो आप दो कलर में या एक कलर में भी एक ये Texture निकाल सकते हैं। मैंने ये तीन कलर का कॉम्बिनेशन ब्लैक के साथ कॉम्बिनेशन बना है, बहुत ही शानदार और लाजवाब ये Texture आज की होने वाली है दोस्तों। तो आप वीडियो को थोड़ा भी स्किप ना करें और पूरे के पूरा देखें। देखो दोस्तों, मैंने मेरे को ये Texture बनाते हुए तीन दिन निकल गया है, लेकिन आपको केवल बीस मिनट लगेगा। ये बीस मिनट की वीडियो, मैं चाहता तो मैं छोटी वीडियो बनाकर भी और पेंटर की तरह मैं म्यूज़िक लगा के छोड़ सकता था, लेकिन जो हमारे नए पेंटर भाई लोग जो है, जो पेंटिंग की दुनिया में आना चाहते हैं, उसको नॉलेज थोड़ा कम होता है, इसीलिए मैं उसका नॉलेज बढ़ाने के लिए अच्छी तरह से मैं समझाऊं, इसीलिए मैं थोड़ा वीडियो थोड़ी लंबी हो जाती है दोस्तों। लेकिन थोड़ी लंबी वीडियो हो जाती है तो कोई देखता नहीं है, लेकिन फिर भी मैं नए पेंटर भाई लोग के लिए ही ये समझा समझा कर वीडियो बनाता हूँ। ये देखिए मैं जैसे कलर इस्तेमाल कर रहा हूँ, बिल्कुल इसी प्रकार आपको भी इस्तेमाल करते हुए आगे बढ़ जाना है। तो मैं नए पेंटर भाइयों के लिए ही ये समझा समझा के वीडियो डालता हूँ, और बड़ी वीडियो हो जाती है तो कुछ पेंटर भाई लोग मेरी वीडियो नहीं देखते हैं, लेकिन मैं समझा समझा कर ही वीडियो डालता रहता हूँ और अच्छी तरह से आपको समझाता ही रहूँगा। मैं चैलेंज देता हूँ, आप पेंटर हो या पेंटर ना हो, मेरी वीडियो एक बार अच्छी तरह से आप लोग ने अगर देख ली तो ऐसी ही शानदार new new brand new texture आप बना सकते हैं दोस्तों।
तो दोस्तों मेरा समझाने का यही तरीका था। देखिए मैंने ये वाइट, मैंने मेटालिक royale play लिया है, इसको भी किस तरह से अप्लाई करता हूँ आप देखिए। फिर कॉपर, फिर गोल्ड, इस तरह से मैंने कॉम्बिनेशन ब्लैक के साथ कॉम्बिनेशन करके ये मैंने Texture बना ही दे, देखो। फिर मैंने देखिए ये वा-, ये वापस मैं ये कॉपर कलर ले रहा हूँ, बिल्कुल आप भी इस तरह से क्रॉस में खींचते हुए जाना है दोस्तों। तो मेरी वीडियो देख के आप अच्छी रोज़गार ले सके, अच्छी दिहाड़ी कमा सके और नए पेंटर भाई एक दिन ठेके ठेकेदार बन जाए, बस यही मेरा मकसद है। जो मैंने ठोकर खा खा के, गालियाँ दूसरे की खा खा के जो कुछ सीखा हूँ वो मैं आपको फ्री में ही सीखा हूँ, बस यही मकसद है मेरा। बहुत आजकल पेंटर भाइयों लोग का शोषण होता है कि आपने मेरा कलर बिगाड़ दिया, ये देखिए मेरी ये, ये डिज़ाइन बिगाड़ दी, तो उसको गाली पड़ती है और उसकी दिहाड़ी भी कुछ लोग है जो ठेकेदार उसका काट लेते हैं। तो मेरा यही मकसद है, मैं पूरी जानकारी दूं और अच्छे तरह से उसको हर पेंटर भाई को मैं अच्छे बढ़िया वाला कारीगर बना दूं, बस यही मेरा मकसद है। तो दोस्तों आप लोग मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और बेल आइकन ज़रूर ऑल करें, ताकि मैं जब भी, भी भविष्य में अच्छी अच्छी वीडियो में लेके आऊँ तो आप लोग वो वीडियो का फ़ायदा उठा सके। और जैसे ही आप बेल आइकन ऑल करोगे तो जैसे ही वीडियो में नहीं डालूँ तो सीधी आप तक पहुंच सके दोस्तों। तो हम, हम लोग से जुड़े रहने के लिए आपको केवल सब्सक्राइब करना है और कमेंट में ज़रूर लिखना है कि आपको अगली वीडियो कौन सी चाहिए, कैसी Texture आपको चाहिए। उसके लिए आपको है ना हमारे को सब्सक्राइब ज़रूर करना पड़ेगा दोस्तों। देखिए दोस्तों, मैंने ये वाइट, ब्लैक, गोल्ड और कॉपर कलर का कॉम्बिनेशन, चार कलर का कॉम्बिनेशन से मैंने ये वीडियो बनाई है। कमेंट में ज़रूर बनाना दोस्त, ज़रूर बताना कि आपको ये Texture कैसी लग रही है। तो दोस्तों आप हमें कमेंट करोगे तो हमारा हौसला बढ़ेगा और मोटिवेशन के साथ मैं वीडियो आपके सामने लाता रहूँगा दो, दोस्तों। तो इसी प्रकार आप मेरी यूट्यूब फैमिली हो, आप हमारे सपोर्टर हो, आपका ही सहारा है, हम आपका सहारा बने, आप हमारा सहारा बने, ऐसे ही एक दूसरे का सपोर्ट करते रहे दोस्तों। देखिए दोस्तों, फिर हमने जो ये जहाँ टैप निकाली थी ना, उसमें हमने इस तरह से ब्लैक कलर भर दिया है। ये ब्लैक कलर इसलिए भर रहे हैं कि हम लोग ने क्रॉस में जो पंच खींचा था ना, पंच से कलर अप्लाई किया था, वो घिसी में हल्का हल्का हाथ लग गया था। तो इसको इस तरह से आप कलर मार के आप फिनिशिंग कर सकते हैं। और ये है ना, टाइल्स को भी एक तरफ पीछे छोड़ देगा, ऐसी शानदार Texture आपके सामने बन के नज़र आएगी दोस्तों।
आप अभी वीडियो में देख सकते हैं कितनी शानदार लग रही है, लेकिन मेरा मोबाइल से ही मैं ये शूटिंग करता हूँ। बहुत साधारण सा मोबाइल है तो इस वजह से कैमरे में इतनी अच्छी Texture दिखती नहीं है, लेकिन आप जब भी बनाओगे ना बहुत ही शानदार लगेगी। वैसे आप वीडियो में देख भी सकते हैं, यहाँ भी थोड़ी थोड़ी अच्छी तो लग ही रही है। तो आप ये देख के सोचते होंगे कि क्या मैं भी ये Texture बना पाऊँगा, लेकिन ज़रूर दोस्तों आप शानदार ये Texture बना पाएंगे दोस्तों। और मैंने आप लोग से वादा किया किया था कि मैं ये ज़रूर एक दिन में पेंटर भाइयों के लिए एक व्हाट्सअप ग्रुप भी लाऊंगा। तो मैं ग्रुप बनाना शुरू कर दिया हूं, बहुत जल्द आपके सामने वो ग्रुप मिल जाएगा, ताकि आप लोग आपस में बात करके ही एक दूसरे का सपोर्ट करके जो जिसको जो जो आता है वो ज्ञान आप बांट सके। और मैं भी वहाँ ग्रुप में जुड़ा रहूँगा। कोई Texture बनाने में कोई प्रॉब्लम आती है तो आपकी वो प्रॉब्लम मैं भी सॉल्व कर दूंगा दोस्तों। देखिए दोस्तों, फाइनल हो जाने के बाद ये Texture कुछ इस तरीके से लग रही है। आप चाहो तो इसके ऊपर और चमक चाहिए तो आप इसके ऊपर टचवुड भी मार सकते हैं। टचवुड मारने से ये आपका फ़ायदा होगा कि आपके ऊपर धूल मिट्टी ये Texture पे टिकेगी नहीं, गिर, और अगर थोड़ी सी पड़ भी गई तो सूखा बरस से आप झाड़ दोगे तो यूँ ही आपकी वो धूल मिट्टी उड़ जाएगी दोस्तों। तो ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और बेल आइकन ज़रूर ऑल करें, ताकि भविष्य में जब भी हम नई वीडियो डालें तो सीधी आप तक पहुंच सके। देखिए दोस्तों कैसी लग रही है, कमेंट में ज़रूर बनाना। इतनी शानदार, मनमोहक और कितनी खतरनाक Texture लग रही ना, लग रही है ना एकदम वीआईपी Texture. तो ऐसी ही वीडियो मैं आपके सामने लाता रहूँगा दोस्तों। लेकिन हर बार की तरह फिर से मैं कहना चाहूँगा कि आप लोग अपने माता पिता का हमेशा ख्याल रखें। उसका ही उसका ही तो मेहरबानी है, वो बहुत बड़ा कर्ज है हमारी ज़िंदगी ऊपर, उसने ही हमें दुनिया दिखाई है। तो उसको है ना हमेशा अपना प्यार देते रहना, उसको है ना भगवान का दर्शन करवाने के लिए मंदिर में लेके जाना, यात्रा करवाते रहना और पुण्य कमाते रहना। वही जानता है जिसके पास माँ बाप नहीं है। देखिए दोस्तों, मैं हर बार इसीलिए कहता हूँ कि मेरे पास नहीं अभी भी माँ है नहीं बाप है, दोनों भगवान के पास चले गए हैं। तो उसकी बहुत ही मुझे कमी खलती है, जब बहुत ही तकलीफ़ों से हमको बड़ा किया है और आज उसके बच्चे लोग कमाने लगे हैं तो उसका सेवा करने का हमको मौका नहीं मिला। लेकिन जब आपके पास अपने माता पिता है तो उसकी सेवा ज़रूर करना और पुण्य कमाना। देखो दोस्तों, तो देखो दोस्तों, फिर अगली वीडियो में फिर से मिलते हैं। ऐसे ही शानदार वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें दोस्तों। देखिए दोस्तों, कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको ये bricks वाले Texture कैसी लग रही है, ये हमको ज़रूर बताना।
तो दोस्तों अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं, तब तक अपने माता-पिता का हमेशा ख्याल रखना, उसको सुख देना। तो दोस्तों नमस्कार दोस्तों, अगले वीडियो में मिलते हैं फिर से दोस्तों, तब तक हमें इजाज़त दीजिए। नमस्कार, बाय बाय दोस्तों।